पूरे देशवासियों के लिए इस वक्त बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आई है। जी हाँ, नमस्कार, मेरा नाम अभिषेक तिवारी है, आप Live Bihar देख रहे हैं। भारत को एक गोल्ड मेडल मिल ही गया है। जी हाँ, tokyo olympics में भारत को गोल्ड मेडल हासिल हुआ है। दरअसल यह मेडल भाला फेंक यानी जेवलिन थ्रो में मिला है भारत को, और इस मेडल को लाने वाला शख्स का नाम neeraj chopra है। neeraj chopra tokyo olympics में जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक में हिस्सा लिए थे और भाला फेंक में अब भारत को tokyo olympics में गोल्ड मेडल मिल गया है। इस वक्त की यह सबसे बड़ी खबर है और बड़ी खबर देने वाला शख्स का नाम neeraj chopra है। इससे पहले दो हज़ार आठ में भारत के नाम गोल्ड मेडल ओलंपिक में आया था, जो अभिनव बिंद्रा ने हासिल किया था। लेकिन उसके बाद अब सीधे दो हज़ार इक्कीस में भारत को गोल्ड मेडल हासिल हुआ है। आपको बताते हैं कि neeraj chopra ने अपने दूसरे प्रयास में सतासी दशमलव पांच आठ मीटर भाला फेंका, जो कि सोने का तमगा लाने के लिए काफी था। यानी इससे ज्यादा कोई और प्रतिद्वंदी खिलाड़ी भाला फेंक ही नहीं पाया। पहले ही दूसरे ही राउंड में यानी स्वर्ण जो पदक है वो भारत के नाम हो चुका था, वो neeraj chopra ने हासिल कर लिया था। इसके बाद अथक प्रयास के बाद neeraj chopra का भी भाला फेंक यानी जो जेवलिन थ्रो की जो दूरी है वो जरूर घटी, लेकिन पहले ही दूसरे ही प्रयास में जो मैक्सिमम जो दूरी नाकी गई मापी गई है वो सतासी दशमलव अंठावन मीटर का है और उसी पर भारत को गोल्ड मेडल मिला है। इससे उन्होंने भारत का एथलेटिक्स में ओलंपिक पदक जीतने का पिछला सौ सालों से भी अधिक का इंतजार को समाप्त कर दिया है। नीरज ने स्वर्ण पदक जीतने के बाद तिरंगा लेकर नीरज पूरे मैदान का चक्कर लगाने लगे, पूरे भव्य तरीके से प्रदर्शन किए और जैसे जैसे नीरज को ओलंपिक से पहले ही पदक का प्रबल दावेदार तो माना ही जा रहा था, पर इस तेईस वर्षीय एथलेटिक ने सबकी उम्मीदों पर खरा उतर करके दिखाया है। आपको बता दें कि फाइनल में पहुंचने से पहले ही माना यह जा रहा था कि इस बार इंडिया जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक में गोल्ड मेडल का प्रबल दावेदार है और वो neeraj chopra ने सही करके सही मायने में सही ढंग से ला करके भारत की झोली में डाल दिया है। neeraj chopra के शतक प्रयास के लिए हमारी पूरी टीम की तरफ से शुभकामनाएं हैं। आप सभी को भी बहुत बहुत बधाइयां। हमारे देश को tokyo olympics में एक गोल्ड मेडल हासिल हो गया है। neeraj chopra के बारे में और भी जो जुड़ी हुई उनसे जानकारी हम आप तक जरूर साझा करेंगे, लेकिन फिलहाल इस खबर में इतना ही रहने देते हैं। neeraj chopra से neeraj chopra ने भारत के लिए गोल्ड मेडल लाया और इसी खुशी के साथ आप भी झूमिए, क्योंकि ये किसी भी ओलंपिक में अब तक जेवलिन थ्रो में भारत ने यानी भाला फेंक में भारत ने हासिल नहीं किया था। ये एक अलग उपलब्धि मानी जाएगी।
धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेसबुक पर लाइक जरूर करें।